नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और Exit Poll आने शुरू हो गए हैं। तमाम मीडिया चैनल्स बता रही है कि NDA की सरकार बनने जा रही है देश में और एक बार फिर से प्रधानमंत्री मोदी ही प्रधानमंत्री बनेंगे। हम अभी बात करेंगे Bihar के लोकसभा सीट, चालीसों लोकसभा सीट में जो दावा है तमाम चैनल्स का कि अड़तीस सीट जीतने जा रही है NDA Bihar में और दो सीट महागठबंधन के पाले में जाएगी। और इस बात पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हमारे विश्लेषक अमित कुमार हैं। अमित, कैसे मान रहे हैं Bihar की खासकर बात करें तो अड़तीस सीट NDA के पाले में?
देखिए, अड़तीस सीट मतलब किसी को उम्मीद नहीं होगी, शायद नीतीश कुमार को भी नहीं होगी, नरेंद्र मोदी को भी नहीं होगी, अमित शाह को भी नहीं होगी और माननीय रामविलास पासवान को भी नहीं होगी। जो NDA के तीनों घटक दल के जो नेता हैं उनको भी पता है कि हमें अड़तीस सीट नहीं मिलने जा रही है। तीस, बीस से तीस के बीच में वो आने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। उन्हें पता है कि अगर ये आंकड़े हम हमारे पास आ जाएंगे तो हमारी बड़ी जीत मानी जाएगी और इसी के लिए वो प्रयासरत हैं। अब आप समझ लीजिए कि जैसे किशनगंज सीट, किशनगंज सीट में जदयू की बहुत बुरी हालत है। अब यह समझ लीजिए कि सीतामढ़ी सीट जहां जदयू के लिए बहुत मुश्किल है। इस तरह की बहुत सारी सीटें हैं कि जहां पहले से तय है, जैसे आपको समस्तीपुर सीट, जैसे आपको मतलब खगड़िया सीट, इस तरह की बहुत सारी सीटें हैं जहां पहले से तय है कि सॉरी इन दलों के बीच में इन इन दलों के अंदरूनी तौर पर इन लोगों को पता है कि वहाँ जीतना बहुत मुश्किल है। तो इन ऐसी सीटों के बावजूद अगर यह आंकड़े दे देना कि अड़तीस सीट है उनके पास, अड़तीस सीट वो जीत जाएंगे, तो ये तो सिर्फ दिमागी फितूर है, इसके अलावा तो कोई तथ्यात्मक इसमें आधार तो कुछ है नहीं।
मतलब दो सीटें दिखा रही है जो चैनल्स है, तो वो दो कौन सी सीटें हैं जो जीत रहे हैं?
ये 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 तो वही पूछा जाना चाहिए था, जैसे ये इंडिया टुडे आज तक ग्रुप ने इस इस सर्वे को दिखाया, Exit Poll दिखाया, वो उन्हें पूछा जाना चाहिए था कि दो सीटें कौन है जो हार जाएगी। पूछा जाना चाहिए था एबीपी वालों से कि चौंतीस सीटें आप दे रहे हैं NDA को, तो ये छः सीटें कौन है कि जो NDA हार रही है। जबकि हालात यह है कि ज़्यादातर सीटों पर बहुत ही नज़दीकी मुकाबला है। जैसा कि हम लोगों ने कल पटना में ही अनुभव किया कि पटना साहिब में बहुत कसमकस है, जबकि पटना साहिब सीट बहुत सेफ सीट मानी जाती थी बीजेपी के लिए। जब यहाँ कसमकस की स्थिति है तो आप समझ सकते हैं कि अन्य जगह क्या स्थिति होगी। दूसरा कि जो बीजेपी के आधार वोट थे, जो NDA के बहुत समर्थक वोटर थे, वो बहुत मजबूती से निकल के नहीं आए। ना उन्होंने बहुत मजबूती से मतदान किया, ना उन्होंने मतदान करवाया। और बहुत जगह तो उनमें बहुत अंतर्विरोध था, चाहे वो महाराजगंज हो, चाहे वो जहानाबाद में अंतर्विरोध हो, चाहे पाटलिपुत्रा में अंतर्विरोध हो, बहुत सारी सीटों पर बहुत अंतर्विरोध था उन पर, और वो अंतर्विरोध उन पर हावी रहा है और उसका असर देखने को मिला है, चाहे वो मुंगेर हो, इस तरह की सीटों पर, चाहे वो आपको बांका सीट पे हो, तो ये अंतर्विरोध किसको भारी पड़ेगा, चाहे वो भागलपुर में हो, शाहनवाज का खिलाफ करना जदयू के उम्मीदवार का, तो ये अंतर्विरोध किस पर भारी पड़ेगा, चाहे वो जमुई हो, जहां चिराग पासवान को वहाँ के जदयू विधायक सुमित, जदयू के नेता पूर्व विधायक सुमित कुमार सिंह और नरेंद्र सिंह का विरोध झेलना पड़ा है। तो ऐसी बहुत सारी सीटें हैं कि जहाँ NDA के लिए बहुत मुश्किल है।
अच्छा।
तो वो कैसे वो ये आंकड़े देना ही अपने आप में लगता है कि वो काल्पनिक एक अपने दिमाग का एक फितूर रचे हैं और वो उसको लोगों के सामने प्रस्तुत कर।
तो आपने Bihar में कई जगह पे देखा जा करके खुद से, तो क्या आप भाप रहे हैं कि जो तेईस मई का जो दिन होगा वो कैसा रहेगा Bihar के लिए?
देखिए देखिए मैं मेरी अपनी पहली समझ है और मैं जो घूम के भी देखा हूँ उससे मुझे यह लगता है कि महागठबंधन के पक्ष में माहौल था Bihar में। महागठबंधन बहुत अच्छी स्थिति में था Bihar में। टिकट बंटवारे में थोड़ा सा आपसी सामंजस्य में, थोड़ा सा चुनाव प्रबंधन में इन लोगों में कमी हुई और उसका परिणाम हुआ कि थोड़ा NDA को शुरू में एज मिला, लेकिन फिर तीसरे चौथे चरण से फिर महागठबंधन अपने को रिकवर कर ली और फिर अब मुकाबले में वो मजबूती से आ गई थी। और इसलिए हमें लगता है कि Bihar में ट्वेंटी ट्वेंटी होता नहीं है, मतलब आधा आधी नहीं होता है, Bihar में एक तरफा होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन जो स्थिति परिस्थिति उत्पन्न हुई है Bihar में, उसमें लगता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी का गेम होने जा रहा है।
अच्छा, दोनों के ट्वेंटी ट्वेंटी शेयर बढ़ जाएगा।
हम्म, मतलब कोई ट्वेंटी से अधिक रहेगा, कोई ट्वेंटी से कम रहेगा।
कोई एक मतलब कि एक आंकड़ा हम अभी नहीं बता सकते हैं कि क्या होने वाला है।
एक आंकड़ा आप यह मान के चल सकते हैं कि आ, मतलब महागठबंधन 22 से लेके 17-18 सीटों के बीच में कहीं रहेगा।
अच्छा, मतलब अट्ठारह से बाईस के बीच में रहे।
ये 18 से 22 के मतलब 17 भी हो सकता है, 16 17 18 हो सकता है मिनिमम, नहीं तो वो 22 तक भी जा सकता है, लेकिन उससे अधिक जाने का महागठबंधन की भी गुंजाइश हमें नहीं दिख रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो इसको कैसा परफॉर्मेंस माना जाए? Bihar में तेजस्वी नेतृत्व कर रहे थे बिन लालू के।
नहीं, तेजस्वी का नेतृत्व नहीं है, सामूहिक परफॉर्मेंस है और ये एक अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन यह और बेहतर होता अगर इन लोगों ने आपसी सामंजस्य बहुत बेहतर रखा होता। बहुत सारी सीटों पर अंतर्विरोध में एक दूसरे को हराने की भी कोशिश अंदरूनी तौर पर की गई।
जैसे जहानाबाद में खासकर देखा गया।
जहानाबाद, अब जैसे जहानाबाद में ही देख लीजिए, जैसे अपने ही भाई को थोड़ा सा संभालने में इनसे गलती हो गई।
हाँ, सबसे हम्म। हम्म।
अगर ये आज जो स्थिति है शिवहर सीट आरजेडी हार रही है, अगर शिवहर सीट अंगेश सिंह को दे देते तो कोई बुराई नहीं थी, अंगेश सिंह को दिया जाना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
हाँ, जहानाबाद नहीं दिया जा सकता था तेज प्रताप के उम्मीदवार को, लेकिन अंगेश को दिया जाना चाहिए था। अंगेश वहाँ का स्थानीय था, वहाँ मजबूत था और वो टक्कर देता। अभी रामा देवी के लिए वो आसान सीट है और बहुत सबसे अधिक मार्जिन से बीजेपी का कोई उम्मीदवार जीतेगा तो वो शिवहर सीट पर होगा।
हम्म।
तो ये सारी स्थितियां हैं। तो अगर ये थोड़ा सा इसको प्रबंधन बेहतर किया जाता, अपने मतलब सहयोगी दलों के साथ थोड़ा सा समन्वय रखा जाता, तो यह यह हो सकता था कि ये जो 2014 का आंकड़ा है वो उलट भी सकता था।
तो मतलब चार सीट पे पिछले बार रही थी आरजेडी, इस बार परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा उनका।
परफॉर्मेंस तो बेहतर है ही, परफॉर्मेंस तो बहुत बेहतर होने जा रहा है, मतलब चार से बहुत बेहतर होने जा रहा है।
अच्छा।
चार की स्थिति नहीं है। ये ये जो दे रहे हैं जीरो से दो और चार से छः, वैसी स्थिति नहीं है।
हम्म।
वो आसानी से ये लोग सत्रह अठारह सीटें आसानी से जीतेंगे, ये तो तय है।
अच्छा, ये Bihar की बात हमने बताई आपको। ये बताइए हमें कि देश में क्या होगा? जो 543 सीट है उसमें आप क्या मान रहे हैं, क्या अनुभव क्या रहा आपका?
मेरा अनुभव कह रहा है कि बीजेपी के लिए वापसी बहुत मुश्किल है।
अच्छा,
अपना बहुमत तो नहीं ही, NDA के लिए भी बहुमत जुटाना संभव नहीं है। उन्हें दूसरे दलों के आगे पीछे सहारा तलाशना होगा, जैसे वो चाहे टीआरएस हो, चाहे वो वाईएसआर कांग्रेस हो, चाहे वो टीडीपी हो या दूसरे जो भी दल हैं, बीजेडी हो, इनके इनकी ओर मुखातिब होना होगा। अगर उन्हें कोई आंकड़ा आता है जो उन्हें बहुमत के करीब ले जाने की स्थिति में दिखेगी, लेकिन मुझे लगता है कि वो बहुमत के करीब जाते हुए नहीं दिख रहे हैं। यहाँ सरकार मोस्ट प्रोबेबली वो बदलने वाली है, बदलने
बदलने वाली है। तो थर्ड पार्टी अलायंस भी तो कुछ ऐसा दिख रहा है क्या आसार?
नहीं। देखिए होगा क्या कि देखिए अभी जो जो हालात पैदा कर दिए हैं नरेंद्र मोदी और बीजेपी की सरकार ने, उसमें यहाँ एक कुशल सरकार की ज़रूरत है, मजबूत नहीं लेकिन कुशल सरकार की ज़रूरत है जो जनता के आकांक्षाओं को भी पूरा कर सके और जो मिसमैनेज किया गया है, जो पूरे देश की जो हालात बना दी गई है, जो हालात पैदा कर दिए गए हैं, जो मुश्किलें नई सरकार के सामने खड़ी होगी, उसको बहुत तरीके से पार पाना, चाहे वो सामाजिक वैमनस्य का हो, चाहे आर्थिक हालात जो बहुत बहुत ही संगीन आर्थिक हालात हैं उनसे पार पाना हो, इसके लिए कुशल सरकार की ज़रूरत है। और वो कुशल सरकार निश्चित रूप से यूपीए और जो भी सहयोगी दल हैं उन सबको मिलके चलाना होगा और उसमें निश्चित रूप से आपको कांग्रेस को लीड पर करना पड़ेगा। बिना उसके लीड किए हुए सरकार नहीं चल सकती है और ना वो अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएगी, अन्यथा फिर वापसी की संभावना बन जाएगी बीजेपी की।
अच्छा, तो सुना आपने कि Bihar में बीजेपी जो महागठबंधन है और NDA है, उनके सीटों का आपको हमने आज जब आंकड़ा बताया कि क्या कुछ होने वाला है तेईस मई को, और आपको ये भी बताया साथ में कि जो मीडिया में तमाम खबरें चल रही हैं कि वो किस तरीके से आपको तैयार करते हैं डेटा। आप बने रहे Headlines Bihar के साथ। कैमरा पर्सन राज तिलक के साथ मैं तनवीर आलम, Headlines Bihar.